दोस्तों, साउथ की एक बहुत ही चर्चित एक्ट्रेस है sai pallavi. इन्होंने जब ब्यूटी प्रोडक्ट्स का बॉयकॉट किया था, विरोध किया था कि मैं इस तरह के विज्ञापन नहीं करूंगी, तब इनकी जमकर चर्चा की गई थी। इनकी फैन फॉलोइंग भी अच्छी खासी है। लेकिन अब इन्होंने एक ऐसा बयान दिया है जिसके बाद इनकी सोशल मीडिया पर जमकर आलोचना की जा रही है। ट्रोलिंग तो अलग ही शब्द होता है, आलोचना की जा रही है। इन्होंने बयान दिया है कि मैं राइट विंग और लेफ्ट विंग के बारे में नहीं जानती हूं कि कौन अच्छा है कौन बुरा है। मुझे जो संस्कार बचपन से दिए गए हैं उसमें मानवता को सबसे ऊपर का दर्जा दिया गया है। कश्मीर में जो कश्मीरी पंडितों की हत्या हुई थी उसकी तुलना जो है ये मोहतरमा जो है कर रही हैं, जो गाय ले जाने वाले लोग हैं, कसाई टाइप के लोग जो गायों की ले जाकर हत्या कर देते हैं। तो गायों की जो गायों को लेके जा रहे थे उसी में एक शख्स की लिंचिंग कर दी गई थी। ऐसी लिंचिंग नहीं होनी चाहिए क्योंकि ये भी मानवता के खिलाफ है, ऐसा sai pallavi का कहना है। देखिए, हत्या तो किसी की भी नहीं होनी चाहिए, ये बात मैं भी मानता हूं, सभी को जीने का हक है। लेकिन sai pallavi को ये भी समझना चाहिए कि ये जो जिनका सपोर्ट कर रही हैं, यहाँ पर बात रिलीजन की बिल्कुल भी नहीं है कि वो भाई मुस्लिम था इसलिए उसकी हत्या कर दी गई। बात यहाँ पर यह है कि हिंदू धर्म में गाय को माता का दर्जा दिया जाता है। अब गाय को ले जाकर वो शख्स क्या करता, कसाई खाने ले जा रहा था, गायों की हत्या करता, गायों को मारकर खा, खाया जाता, बेच दिया जाता, यही होता ना। तो sai pallavi को ये नहीं दिख रहा है कि उन गायों के अंदर भी एक जीवित आत्मा है, जब उसकी हत्या हो रही है तो इसके बारे में sai pallavi को नहीं दिखता है। लेकिन भाई जो शख्स कसाई है, ले जा रहा है, उसे मार दे रहा है, मार दिया गया, तो इसकी चीजें sai pallavi को दिखाई जा रही है, दिख जा रही है। हालांकि हत्या किसी की भी सही नहीं है, किसी भी धर्म के लोग हों, सभी को जीने का हक है। लेकिन जब आप बोलो तो सभी चीजों को बोलो, और आप किस चीज से किस चीज की तुलना कर रही हो ये भी आपके अंदर इतनी समझदारी होनी चाहिए। कश्मीर में जो कश्मीरी पंडितों के साथ हुआ था ये किसी को बताने की जरूरत नहीं है, पूरी फिल्म बनाई जा चुकी है। इस फिल्म को भी बहुत सारे लोगों ने आ, फेक बताया, नकली बताया, खासकर बॉलीवुड से भी। लेकिन अब दिखने में लग रहा है कि साउथ के भी बहुत सारे लोग अब प्रोपेगेंडा वाली चीजें करने लगे हैं, क्योंकि एक तरफ साउथ की फिल्मों का जिस तरह से गुणगान किया जाता था, लेकिन अब बहुत सारे एक्टर्स और एक्ट्रेस धीरे धीरे कर कर ये जैसे ही बॉलीवुड वालों से जुड़ने लगे हैं, इनके अंदर भी प्रोपेगेंडा वाले विचार आने लगे हैं और ये कहीं ना कहीं उसी की उपज है।